आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। निर्वाचन आयोग ने लोकसभा चुनावों के पहले चरण के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। इस चरण में प्रदेश की छह सीटों सहित सत्रह राज्यों और चार केंद्र शासित प्रदेशों में 102 लोकसभा सीटों के लिए चुनाव होगा। पहले चरण में तमिलनाडु की उनतालीस सीटों, राजस्थान की बारह सीटों, उत्तर प्रदेश की आठ सीटों, उत्तराखंड, असम और महाराष्ट्र की पांच पांच सीटों, बिहार की चार, पश्चिम बंगाल की तीन, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय की दो दो सीटों और छत्तीसगढ़, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप और पुदुचेरी की एक एक सीट के लिए चुनाव होगा। इस महीने की 27 तारीख तक नामांकन भरे जा सकते हैं। नामांकन पत्रों की जाँच 28 मार्च को की जाएगी। उम्मीदवारों के लिए नाम वापस लेने की अंतिम तिथि 30 मार्च होगी। बिहार में नामांकन भरने की अंतिम तिथि 28 मार्च है। यहाँ नामांकन पत्रों की जाँच 30 मार्च को होगी। उम्मीदवार 2 अप्रैल तक अपने नाम वापस ले सकते हैं। बिहार में मतदान 19 अप्रैल को होगा। प्रदेश में चार चरणों में होने वाले लोकसभा चुनाव के पहले चरण की आज अधिसूचना जारी होने के साथ नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई। नामांकन पत्र 27 मार्च तक भरे जा सकेंगे और 28 मार्च को इनकी जाँच होगी। 30 मार्च तक उम्मीदवार नाम वापस ले सकेंगे। 19 अप्रैल को मतदान होगा। भारतीय जनता पार्टी की शहडोल लोकसभा क्षेत्र की प्रत्याशी वर्तमान सांसद श्रीमती हिमाद्री सिंह ने आज अपना नामांकन रिटर्निंग कार्यालय अनूपपुर में दाखिल किया। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए आज प्रथम दिन ही भाजपा उम्मीदवार ने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। इस बीच मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि आज भाजपा प्रत्याशियों के फार्म भरने का क्रम जारी है। आज वह सीधी में भाजपा प्रत्याशी के नामांकन भरने पर साथ रहेंगे। लोकसभा चुनाव के लिए प्रदेश में तैयारियाँ जारी है। टीकमगढ़ ज़िले में लोकसभा चुनाव को निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराए जाने के लिए ज़िले में 36 अंतर्राज्यीय बॉर्डर चेक पोस्ट और आठ अंतर जिला चेक पोस्ट बनाकर सुरक्षा संबंधी व्यवस्थाएँ की गई है। शिवपुरी ज़िले में लोकसभा चुनाव को लेकर जिला प्रशासन ने आवश्यक सभी तैयारियाँ शुरू कर दी है। इसी क्रम में लोकसभा चुनाव को लेकर विधानसभा वार आईटी टीम का गठन किया गया है। इस आईटी टीम के सदस्यों को शिवपुरी जिला मुख्यालय पर ई दक्ष केंद्र में एक प्रशिक्षण दिया गया। छिंदवाड़ा में जनपद शिक्षा केंद्र चोरई के प्रत्येक आंगनवाड़ी केंद्र में महिला चौपाल का कार्यक्रम आयोजित हुआ। छतरपुर ज़िले में शांतिपूर्ण निर्वाचन संपन्न कराए जाने एवं लोक शांति बनाए रखने के लिए दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 अंतर्गत 6 जून तक संपूर्ण निर्वाचन अवधि तक कोई भी राजनीतिक दल, अभ्यर्थी या अन्य द्वारा सार्वजनिक स्थल पर बिना अनुमति कोई भी सभा नहीं की जाएगी। सतना और मैहर ज़िले में निर्वाचन की आदर्श आचरण संहिता लागू हो गई है, जिसके कारण निर्वाचन प्रक्रिया पूरी होने तक प्रत्येक मंगलवार को आयोजित होने वाली जन सुनवाई स्थगित रहेगी। आगरमालवा कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी ने आगामी त्योहारों के साथ लोकसभा निर्वाचन की आदर्श आचरण संहिता के प्रभावशील होने से ज़िले में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि भारत की स्टार्टअप पारिस्थितिकी देश की युवा शक्ति की अदम्य भावना से अभूतपूर्व ढंग से फल फूल रही है। भारत मंडपम में स्टार्टअप महाकुंभ के तीसरे दिन प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत दो तक विकसित राष्ट्र बनने की रूपरेखा पर काम कर रहा है। ऐसे समय स्टार्टअप महाकुंभ का बहुत महत्व है। प्रदेश में लगातार पाँचवें दिन आज भी ओले बारिश का दौर जारी है। छिंदवाड़ा में आज सुबह बारिश हुई और ओले गिरे। मौसम विभाग के अनुसार सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, अनूपपुर, शहडोल, सीधी और सिंगरौली में भी बारिश आंधी के साथ ओले गिर सकते हैं। अगले तीन दिन में दो पश्चिमी विक्षोभ भी एक्टिव हो रहे हैं, जिनका प्रदेश में दो तीन दिन के बाद असर देखने को मिलेगा। कल भी बैतूल ज़िले के मुलताई, छिंदवाड़ा और डिंडोरी में तेज हवाओं के साथ पानी गिरा। सिवनी और मंडला में भी बारिश और ओले गिरे। जबलपुर में भी शाम को बारिश हुई। अब कुछ समाचार संक्षेप में। अंतर्राष्ट्रीय फॉरेस्ट दिवस के अवसर पर नर्मदापुरम ज़िले के सतपुड़ा टाइगर रिज़र्व के कोर और बफर क्षेत्र में स्थानीय गाइड तथा वनकर्मियों ने मिलकर सुरक्षित पर्यावरण को लेकर स्वच्छता अभियान चलाया। सतना और मैहर ज़िले में आदर्श आचरण संहिता लागू होने के कारण निर्वाचन प्रक्रिया पूरी होने तक प्रत्येक मंगलवार को आयोजित होने वाली जन सुनवाई स्थगित रहेगी। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।